सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर के भौतिकी विभाग से मैं Anil Gupta सह आचार्य। आज हम अपने बीएससी पार्ट वन प्रश्न पत्र तृतीय विद्युत चुंबकत्व, इसमें बहुत जगह पर काम आने वाला एक पद फ्लक्स, उसको समझने का प्रयास करते हैं। कल के व्याख्यान में हमने सदिश राशियाँ, अदिश राशियाँ, क्षेत्र, सदिश क्षेत्र, अदिश क्षेत्र और किसी अदिश क्षेत्र की प्रवणता, इसके बारे में जानकारी की थी। आज का जो पद है वह है फ्लक्स, सदिश क्षेत्र का अभिभाव। ये एक ऐसा पद है जो भौतिकी की शाखा विद्युत चुंबकत्व में अनेक स्थानों पर प्रयोग किया जाता है। इस पद को समझने के लिए हम कुछ उदाहरणों से विचार करते हैं। अपने विषय की सुंदरता यही है कि हम उदाहरणों को समझ करके सिद्धांत पर पहुँचते हैं। मान लीजिएगा बरसात हो रही है और बरसात में किसी पात्र में वर्षा का पानी एकत्र किया जाए। जब वर्षा का पानी एकत्र हो जाए तो यदि हम जानना चाहें कि इकाई समय में पात्र में कितना पानी एकत्र हुआ है, तो निश्चित ही इसका जवाब कुछ बातों पर निर्भर करेगा। जैसे पात्र की जो सतह है उसका क्षेत्रफल क्या है, वर्षा की तीव्रता क्या है और उसकी दिशा पर भी निर्भर करेगा। हम जानते हैं कि यदि पानी पात्र में सीधा यानी सतह के लंबवत गिर रहा है तो पात्र में पानी की मात्रा अधिकतम होगी, और यदि वर्षा का पानी पात्र की सतह के साथ कोई तिरछा कोण, तिरछा या कोई कोण बनाते हुए गिर रहा है तो वह मात्रा कम होगी। इस उदाहरण को समझने के लिए हम एक और उदाहरण पर विचार करते हैं। मान लीजिए नदी का पानी का प्रवाह हो रहा है और क्षैतिज धरातल पर इस पानी के प्रवाह का जो वेग है वह v है।
इस नदी में पानी जो बी वेग से प्रवाहित हो रहा है, गति कर रहा है, इसमें एक आयताकार फ्रेम जिसका क्षेत्रफल ए है उसको लटका दिया गया है। अब हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि इस फ्रेम से निर्गत पानी की दर क्या होगी और किन कारकों पर निर्भर करेगी। तो हमको ध्यान आएगा पुनः कि निर्गत पानी की दर पानी के वेग पर निर्भर करेगी, फ्रेम का क्या क्षेत्रफल है, साथ ही साथ पानी के प्रवाह की दिशा के सापेक्ष फ्रेम, फ्रेम का अभिविन्यास यानी फ्रेम का किस प्रकार का इंक्लाइनेशन है उस पर भी निर्भर करेगी। हम इन सभी बातों को अलग-अलग स्थितियों में जाकर के स्पष्ट विचार करते हैं। जैसे यह चित्र हम देख रहे हैं, इसमें नदी के पानी के प्रवाह की जो दिशा है और जो उसका वेग है, मैंने उसको बी वेग से दिखाया हुआ है। आयताकार फ्रेम है जिसका क्षेत्रफल ए है। आप इस चित्र में देख रहे हैं कि फ्रेम पानी के प्रवाह की दिशा के तल में है। जब फ्रेम पानी के प्रवाह की दिशा के तल में है तो निश्चित रूप से फ्रेम से निर्गत पानी की जो दर होगी वह क्या होगी? जीरो होगी, शून्य होगी। मान लीजिएगा पानी का वेग बी है और फ्रेम का क्षेत्रफल ए है और इन दोनों के मध्य यदि कोई कोण बन रहा है तो वह थीटा है। इस चित्र में जो मैंने दिखाया है, जो बनने वाला कोण है वह 90 डिग्री है और निर्गत पानी की दर शून्य है। यह हम एक स्थिति पर विचार कर सकते हैं। अब जरा दूसरी स्थिति पर आएं। हमने इस दूसरी स्थिति में पुनः जो चित्र है उसमें फ्रेम को पानी के प्रवाह की दिशा के लंबवत रखा हुआ है। जरा चित्र पर आप देखिए, जब हम फ्रेम को पानी के प्रवाह के लंबवत रख रहे हैं तो फ्रेम का क्षेत्रफल की जो दिशा है, पानी के वेग की दिशा, दोनों एक ही दिशा में हो गई हैं। अर्थात अब उन दोनों के मध्य में जो कोण बन रहा है वह शून्य है। और आप इस चित्र से कल्पना कर सकते हैं कि जो निर्गत पानी की दर होगी वो निश्चित रूप से अधिकतम होगी। और इस केस में जब दोनों के मध्य बनने वाला कोण शून्य है, दोनों यानी पानी का जो वेग है और जो क्षेत्रफल की दिशा ए, दोनों के मध्य बनने वाला कोण ए शून्य है, तो निश्चित रूप से निर्गत पानी की दर अधिकतम है और इसका जो मान होगा वह वी ए होगा, या अर्थात दोनों के गुणनफल से दिया जाएगा। इस स्थिति में पुनः ध्यान रखें कि जो दोनों के मध्य, दोनों सदिश क्षेत्र के मध्य बनने वाला कोण शून्य है। हम एक तीसरी स्थिति पर भी विचार कर सकते हैं। तीसरी स्थिति यह है कि जो फ्रेम है वह फ्रेम पानी की प्रवाह की दिशा के लंबवत भी नहीं है और यह फ्रेम पानी के प्रवाह की दिशा के तल में भी नहीं है, बल्कि फ्रेम को, फ्रेम के तल को पानी की प्रवाह की दिशा के साथ कोई कोण बनाते हुए रखा गया है, जैसा कि मैंने इस चित्र में बताया है। तो इस स्थिति में हम कल्पना कर सकते हैं कि जो अभी हमने दोनों परिस्थितियों पर विचार किया, उन दोनों परिस्थितियों से अतिरिक्त इस परिस्थिति में निर्गत पानी की दर अलग होगी। क्या अर्थ हुआ? इसका अर्थ हुआ कि निर्गत पानी की दर का जो मान है वह वेग v और सदिश क्षेत्रफल ए के समांतर घटक अर्थात b cos theta. तो b cos theta का ए के साथ गुणनफल लेना होगा और यह मान अलग आएगा। तो निर्गत पानी की दर का जो मान होगा वह मान Q बराबर बी ए कॉस थीटा होगा और हम इस समीकरण को अदिश गुणनफल फॉर्म में लिख सकते हैं। इसलिए निर्गत पानी की जो दर है वह Q बराबर वेक्टर V dot A होगी। मैंने दो उदाहरणों पर विचार किया और इन दो उदाहरणों की मदद से इस भौतिक, इस भौतिकी की शाखा विद्युत चुंबकत्व में अनेक स्थानों पर जो पद प्रयोग में लिया जाता है फ्लक्स, चाहे हम विद्युत क्षेत्र की बात करें, चाहे हम चुंबकीय क्षेत्र की बात करें, जैसा कि इस केस में हम यहाँ वाटर फ्लक्स की बात कर रहे हैं, हमने इसको समझने का प्रयास किया है। तो हमको अब ये ध्यान आ गया होगा कि फ्रेम से निर्गत प्रति सेकंड पानी की जो मात्रा है वह मात्रा पानी का फ्लक्स कहलाएगी। हम इसको वाटर फ्लक्स कह सकते हैं। प्रति सेकंड पानी की मात्रा वाटर फ्लक्स कहलाएगी। पानी की दर, पानी की दर को फ्लक्स हो गया, तो पानी की दर या फ्लक्स किस किस पे निर्भर करेगी? पानी के वेग पे निर्भर कर रही है, फ्रेम के क्षेत्रफल पर निर्भर कर रही है तथा उनके अभिविन्यास, अभिविन्यास यानी ओरिएंटेशन या कहिए उस फ्रेम का इंक्लाइनेशन किस प्रकार का है, तीन कारकों पर यह फ्लक्स निर्भर करता है। तो इन दो उदाहरणों से हम इस पद जिसे हम वाटर फ्लक्स के रूप में लिए हैं, एक उदाहरण के रूप में लिए हैं फ्लक्स को समझाने के लिए, अब फ्लक्स की संकल्पना हमारे मस्तिष्क में स्पष्ट हो गई होगी। अब इस कल्पना का प्रयोग भौतिकी में अनेक स्थानों पर होना है। जैसे आपको ध्यान है कि हम जब विद्युत क्षेत्र की बात करेंगे, चुंबकीय क्षेत्र की बात करेंगे, तो हम उस क्षेत्र को बल रेखाओं के द्वारा दर्शाते हैं। तो किसी ऐसी संकल्पना को हम ऐसे सदिश क्षेत्र के लिए लागू कर सकते हैं जिन्हें कि बल रेखाओं के द्वारा प्रयुक्त किया जाता है। मान लीजिए विद्युत क्षेत्र की बात करें तो यदि किसी विद्युत क्षेत्र में कोई क्षेत्रफल अल्पांश डीए है तो इस क्षेत्रफल अल्पांश डीए से निर्गत विद्युत फ्लक्स मान लीजिए डी फाई है, तब इस क्षेत्रफल अल्पांश से, तब इस क्षेत्रफल अल्पांश से निर्गत विद्युत फ्लक्स का जो मान होगा वो पूर्व की भांति दोनों सदिश क्षेत्र के अदिश गुणनफल से दिया जाना है, अर्थात d phi is equals to vector E dot D A. ये अदिश गुणनफल के रूप में दिया गया है और इस समीकरण में डी ए उस अल्पांश क्षेत्रफल का मान है, जबकि कैपिटल ई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मान को दिखा रही है। विद्युत फ्लक्स का क्या अर्थ हुआ? विद्युत फ्लक्स को अब हम क्या परिभाषा के रूप में बोलें तो विद्युत फ्लक्स दिए गए पृष्ठ से निर्गत बल रेखाओं की संख्या को व्यक्त करता है। तो जो संख्या का मान होगा वह संख्या का मान इकाई समय में वह उसका फ्लक्स कहलाएगा। तो विद्युत फ्लक्स दिए गए पृष्ठ से निर्गत प्रति इकाई बल रेखाओं की संख्या को व्यक्त करता है। अब हम इस बात को थोड़ा सा और बड़े रूप में लेते हैं। मान लीजिए एक बंद पृष्ठ है और उस बंद पृष्ठ में कोई क्षेत्रफल, सदिश क्षेत्रफल, सदिश क्षेत्र का ए स्थित है, तो हम इस संपूर्ण पृष्ठ को अनेक छोटे-छोटे अल्पांशों में विभाजित कर सकते हैं।
और जब हम छोटे-छोटे अल्पांशों में विभाजित कर लें, तब अब हम ये जानने का प्रयास करें कि संपूर्ण पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स क्या हुआ, संपूर्ण पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स क्या है। तो हमने पूरे पृष्ठ को छोटे-छोटे अल्पांशों में विभाजित कर लिया है, तो निश्चित रूप से संपूर्ण पृष्ठ से निर्गत जो विद्युत फ्लक्स होगा वह इन सभी अल्पांशों से जो निर्गत फ्लक्स मिलेगा उस सभी का जोड़ होगा, उस सभी के योग के द्वारा व्यक्त किया जाएगा। हम इस बात को जो हमने बोला है कि संपूर्ण पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स इन अल्पांशों से निर्गत फ्लक्स के योग के बराबर होगा, इस भाषा को गणितीय रूप में, गणितीय रूप में इस प्रकार से लिख सकते हैं। निर्गत फ्लक्स फाई बराबर limit d A approaches zero summation of d phi. D phi किसी एक अल्पांश से निर्गत फ्लक्स है, समेशन उन सभी के जोड़ को बताता है। मान लीजिए बहुत सारे हैं तो इसलिए मैंने उसको एक सबस्क्रिप्ट आई यूज किया, और हम जानते हैं कि जो निर्गत फ्लक्स मिलेगा वह निर्गत फ्लक्स सदिश क्षेत्र और क्षेत्रफल के अदिश गुणनफल से मिलेगा। इसलिए मैं इस समीकरण को अब लिख रहा हूँ, limit d A approach zero summation I A I dot D A I. हम सभी ने ट्वेल्थ क्लास में, बारहवीं क्लास में कैलकुलस सीखा हुआ है, और कैलकुलस में हमने डिफ्रेंसिएशन, इंटीग्रेशन, अवकलन, समाकलन, हमको इन सब की जानकारी है। तो ये स्थिति किस प्रकार की बन रही है, जरा इस पर आप विचार करें। ये स्थिति क्या बन रही है कि हमने एक बंद पृष्ठ को, उस बंद पृष्ठ को अनेक अल्पांशों में विभाजित कर दिया है और हम प्रत्येक अल्पांश से निर्गत फ्लक्स को ले रहे हैं, उनका जोड़ कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से आपको कैलकुलस के ज्ञान से ये ध्यान आ गया होगा कि ये जो परिस्थिति बनी है यह परिस्थिति समाकलन की बन गई है। इसलिए हम अब तीसरी समीकरण में क्या लिखने जा रहे हैं, phi is equals to integral S vector A dot D A. Integral S, integral का जो चिन्ह बना है उसके नीचे हमने एस लिखा है और यह एस इस बात को बताता है कि हमने सदिश क्षेत्र का पृष्ठ समाकलन, हाँ, सदिश क्षेत्र का पृष्ठ समाकलन अर्थात सरफेस इंटीग्रल जब हमने ज्ञात कर लिया है तो ज्ञात करने से हमको उस बंद पथ से निर्गत कुल फ्लक्स का मान प्राप्त हो गया है। इस संकल्पना का उपयोग और इस की एप्लीकेशन हम विद्युत चुंबकत्व में प्रथम इकाई से लेके अपनी आखिरी इकाई पांचवीं तक करने वाले हैं। हर जगह उपयोग होगा। जब हम विद्युत क्षेत्र में अध्ययन कर रहे होंगे, जब हम चुंबकीय क्षेत्र में उपयोग कर रहे होंगे, जब हम मैक्सवेल की समीकरण निकाल रहे होंगे, इसलिए इस तरह के पद का बिल्कुल ज्ञान और इसकी सही सही समझ हमको बहुत ज़रूरी है। बिंदु विद्युत चुंबकत्व में हमको सदिश का और इनका अभ्यास बिल्कुल ठीक होना चाहिए। आज की बात को मैं यहीं विराम देता हूँ।
हाँ।